हेलो दोस्तों, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं Technical Toufik चैनल। चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे Monster Vpn Next Proxy application के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एप्लीकेशन क्या है, कैसे आप इस एप्लीकेशन का यूज़ करके वीपीएन को कनेक्ट कर सकते हैं, ये आज मैं आपको बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, इस एप्लीकेशन का काला सच मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो का आपको एंड तक जरूर देखना है। ये एक वीपीएन एप्लीकेशन है दोस्तों। यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ इस एप्लीकेशन की, तो एंजॉय करता है दोस्तों, बिल्कुल एक्सट्रीमली सिक्योर एप्लीकेशन है दोस्तों। इंटरनेट मॉन्स्टर एप्लीकेशन इस एप्लीकेशन का नाम है। इंटरनेट आपका बिल्कुल सिक्योर रहता है। तो यहाँ पर इस एप्लीकेशन को आप कैसे यूज़ करोगे, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इस तरीके से इंटरफेस दिखा देगा। अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एप्लीकेशन को परमिशन दे देनी है। फिर थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट कर लेना है। नीचे की तरफ गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कनेक्शन रिक्वेस्ट आ जाएगी। आपको क्या करना है, फिलहाल में कैंसिल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरीके से आपको इंटरफेस दिखा देगा। फिर यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये एप्लीकेशन आपको बैक फेंक देगा। फिर आपको क्या करना है, फिर से ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरीके से फिर से आपको वही प्रोसेसिंग दिखाई देगी। फिर से आपको गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और अब आपको क्या करना है, ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्योंकि दोस्तों इस एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन के अंदर स्टार्टिंग में ही वीपीएन कनेक्ट करना होगा। यही इस एप्लीकेशन का काला सच है कि आप डायरेक्टली इसे ओपन नहीं कर सकते हो। अगर आपको इसे यूज़ करना है तो पहले वीपीएन कनेक्ट करना होगा। तभी फिलहाल में मैं ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही मैंने क्लिक कर लिया, देख सकते हो इस तरीके से एप्लीकेशन का होम पेज ओपन हो जाता है और डायरेक्टली देख सकते हो मेरा वीपीएन कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि मैंने पहले ओके वाला ऑप्शन जो कनेक्शन रिक्वेस्ट आई थी मुझे, उसको मैंने ओके कर लिया था। देख सकते हैं मेरा वीपीएन यहाँ पर कनेक्टेड सक्सेसफुली हो चुका है। देख सकते हैं यहाँ पर मैं बता देता हूँ, बैक आ करके तो देख सकते हो इस तरीके से आपका वीपीएन कनेक्ट होने के बाद आपको इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कनेक्टेड मेरा नाम आ रहा है। अब अगर आपको इसके बाद अगर वीपीएन कनेक्ट करना है, सर्वर सिलेक्ट करके कनेक्ट करना है, आपको कोई दूसरा सर्वर लेना है, तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको सर्वर का ऑप्शन आ जाता है। इस पर आपको क्लिक कर लेना है। देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे सर्वर मिल जाते हैं। कोई भी सर्वर पर क्लिक करके ईजिली आप अपना वीपीएन कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि यूनाइटेड स्टेट का एक सर्वर है, इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद देख सकते हो यहाँ पर मेरा जो सर्वर मैंने लिया उसकी कनेक्टिंग स्टार्ट हो चुकी है। पहले से मेरा वीपीएन कनेक्ट है, लेकिन मैंने सर्वर यहाँ पर चेंज कर लिया है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा वेट कर लेता हूँ। फिर देख सकते हैं इस तरीके से आपका वीपीएन कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्टेड सक्सेसफुली मेरा आ चुका है। थोड़ा बैक आ जाता हूँ तो इस तरीके से वीपीएन कनेक्ट होने के बाद आपको इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको डिस्कनेक्ट करना है तो देख सकते हैं यहाँ पर पाउच का बटन है, आपको इस पर क्लिक कर लेना। डिस्कनेक्ट का ऑप्शन आएगा, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। वही क्लिक के अंदर आपका वीपीएन डिस्कनेक्ट भी हो जाएगा। इस तरीके से दोस्तों आप इस एप्लीकेशन का यूज़ करके वीपीएन को कनेक्ट कर सकते हो। पूरी जानकारी मैंने यहाँ पर आपको दे दी है, सही से यूज़ करने का तरीका भी बता दिया। ऐसे अगर आप यूज़ करोगे तो आपको कहीं पर भी प्रॉब्लम नहीं आएंगी और ईजिली आप अपना वीपीएन कनेक्ट कर सकते हो। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब।